सब्सक्राइब करें टेकनिकल पिंडवाला को बेल आइकन को प्रेस करें लेटर्ट वीडियो सब से पहले देखने के लिए तो आज मैं आपके लिए लेक्वाल एक फोन में फेस का है तो इसे कैसे इनेबल करना तक्रीवन Oreo के अपडेट के बाद हमारे फून में मेरे 1 प्लस का फून है 3D तो इसमें फेस अनलोकिंग का फीचर है तो इसे कैसे इनेवल करना तक्रीवन Oreo के अपडेट के बाद हमारे फून में तक्रीवन सभी कंपनी के फून में फेस अनलोकिंग का फीचर है तो इसे कैसे अपने फून में तो चली कते स्टाट इसके लिए आपको जाना होगा अपने फून की साटिंग में देख विझे कोई application मैंने install नहीं कर रखा कि आपको बताने के लिए मैं application और बोल कुछ रहा हूं तो आपको simply है एपने फून की सैटिंग में जाना है सैटिंग में जाने के बाद हर एक फून का सैटिंग का फॉर्मेट अलग होता है आपको जहां भी मिलता है सिक्योटी एंड फिंगर्पिंट आपको वहां पर क्लिक करने के बाद आपको फिर मिलेगा स्मार्ट लोग का ओप्शन आपको क्लिक करने के बाद आपको ऐसा स्टी मिलेगा को किसी भी ऑप्शन पर नहीं करना सिर्फफ आपको करना एक रस्ट्वाइट वार्ट क्लिक करने के बाद आपको करना allow me चैनल Echo निएक तो आपको कही वी इदर ऊधर नहीं का न ड Dolla अशिजा अपने फेस पे फोकस करना कैमरे का ताँ जो आपका face है जो read किया जाए तो वही आपका face है जो लोग पे set हो जाए जैसे मैं next करूंगा तो camera on हो जाएगा तो देख लिजी मेरा face read हो चुका है तो अगर आप इसे remove करना चाहते है तो same वैसा ही करना आपको security and trusted face तो देख लिए यहां पर remove trusted face आपको वापकर क्लिक करना है remove का यहां से तो यह option बरका क्यांसे करता आप जब आपना phone lock करोगे अपना प्रेस करोगे बटन तो आपका camera जो आपका face read कर लेगा तो बिना किसी fingerprint के आपका phone आपको स्वाइप करना अपना स्क्रीन और आपका स्क्रीन यह अन्लोक हो जाएगा तो अगर आप इसको वीडियो के रिगार्डिंग आपको कुछ भी पूछना हो तो आप मुझे कभी भी comment में message कर सकते हैं I hope आपको वीडियो अच्छा लगा को वीडियो को like और dislike करना मत पू वोचिं